साथियों, जब भी आपसे इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाए कि तीन हज़ार एक सौ में से कौन सी छोटी से छोटी संख्या घटाई जाए कि शेष बची संख्या सत्रह से पूर्णतः विभक्त हो जाए, तो यदि सत्रह से ये पूर्णतः विभक्त हो जाए बोला जा रहा है तो आपको जो संख्या दी गई है इस संख्या को क्या करना है, ये जो संख्या है जिससे विभक्त करना है उससे हम क्या कर देंगे, भाग दे देंगे। तो इस प्रकार से हम दे सकते हैं सत्रह एकम सत्रह, इकतीस में से सत्रह घटाएंगे तो बचेगा चौदह, यहाँ से एक जीरो लेकर के इसको हम बना देंगे एक सौ चालीस, सत्रह अट्ठे हो जाता है एक सौ छत्तीस, एक सौ चालीस से एक सौ छत्तीस घटाएंगे तो बचेगा चार, ये एक शून्य लेके हुए हो जाएगा चालीस, और सत्रह दूनी हो जाएगा चौंतीस, बचेगा छः। तो ये जो छः बच गया ये हमारा शेषफल है और इसी शेषफल को हमको क्या करना है, ये जो संख्या दी गई है इकतीस सौ, इसमें से इस छः को हम घटा देंगे। तो यहाँ पर जो बोला गया है कि कौन सी छोटी से छोटी संख्या घटाई जाए तो वह सत्रह से पूर्णतः विभक्त हो जाए, तो हमको कितना घटा देना है, छः घटा देना है। एकदम सिंपल है। वैसे ही यहाँ देखेंगे एक और प्रश्न दिया गया है, चार हज़ार पाँच सौ आठ के समीपतम कौन सी संख्या है जो इक्कीस से पूर्णतया विभक्त हो जाए। तो जिससे पूर्णतः विभक्त बोला जा रहा है उससे हमको इसको क्या कर देना है, विभक्त कर देना है। तो देखेंगे चार हज़ार पाँच सौ आठ को हम भाग दे देंगे इक्कीस से, तो ये हो जाएगा इक्कीस दूनी बयालीस, बचेगा तीन, जीरो ले लेंगे तो इक्कीस से कम इक्कीस, अब तीस में से इक्कीस घटेगा तो ये हो जाएगा नौ, और यहाँ से आठ ले लेंगे अंठानवे, और इक्कीस चौक होता है चौरासी, तो बचेगा चौदह। अब इस चौदह को घटाने पर, इस चौदह को घटाने पर जो संख्या हमको प्राप्त होगी वही संख्या क्या होगा, इक्कीस से पूर्णतः विभक्त होने वाली समीपतम संख्या होगी। तो हम देखेंगे यहाँ चार हज़ार पाँच सौ आठ है, इसमें से हमको क्या कर देना है, ये जो चौदह है ये घटाना है, तो इक्कीस माइनस चौदह घटाने से ये आपको मिलेगा सात। और यहाँ पर जब ये सात हम जोड़ दें अंक, या तो हम इसमें से सात जोड़ सकते हैं या चौदह घटा सकते हैं, दोनों काम किया जा सकता है। या तो हम क्या कर दें, सात जोड़ दें, तो सात जोड़ने से हमको कितना मिल रहा है, चार हज़ार पाँच सौ पंद्रह मिल रहा है। या हम चौदह जो है सीधा सीधा इसमें घटा भी सकते हैं, तो चार हज़ार पाँच सौ आठ में यदि हम क्या कर दें, चौदह घटा दें, चार हज़ार पाँच सौ आठ माइनस चौदह, तो भी हमको वो संख्या मिल जाएगा। तो चौदह घटाने पे ये संख्या कितना हो जाएगा, देखेंगे आठ में से चार गया, ये बचेगा चार, यहाँ हो जाएगा, यहाँ से एक उधार लेने पे दस और दस में से एक गया, ये हो जाएगा नौ, तो यहाँ हमको संख्या मिलेगा चार हज़ार चार सौ चौरानवे। ये संख्या भी इक्कीस से पूर्णतः विभाजित हो जाएगा। तो हमको यहाँ पर पूछा गया है समीपतम, समीपतम मतलब पास वाली संख्या कौन सी है, तो हम देखेंगे कि चार हज़ार पाँच सौ पंद्रह और चार हज़ार चार सौ चौरानवे में दोनों ही इस चार हज़ार पाँच सौ आठ के समीपस्थ है।